Hello everyone, welcome to world updates. मैं हूं Shashank lakhera. 15 अगस्त 1969 ये वो डेट है जब isro को जो है फॉर्म किया गया था, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। भारत की ये नेशनल स्पेस एजेंसी और इसका हेडक्वार्टर आपको बैंगलोर में देखने को मिलेगा। आपने कई बार जो है isro के बारे में सुना होगा। isro ने कई सारे जो है इस तरीके के काम किए हैं जो कि कभी जो है भारत के लोग सोच भी नहीं सकते। और जिस देश के पास एक समय जो है यहाँ पे कुछ भी नहीं था, उसके पास एक रॉकेट भी नहीं था कि वो satellite अपनी लॉन्च कर पाए, उसके बाद भी उस देश के पास आज के समय आपको सभी टेक्नोलॉजीज देखने को मिलेगी। इनफैक्ट अब जो है हम दूसरे देशों की जो satellite है वो तक लॉन्च करते हैं। और 26 मार्च को isro जो है 36 वन वेब की satellite जो है लॉन्च करने वाला है। वन वेब यूके की जो है कंपनी है, इसका एक ऑफिस आपको फ्लोरिडा में भी देखने को मिलेगा। बेसिकली वन वेब जो है चाहता है कि हम कोने कोने तक पहुंचे, लोगों को जो है इंटरनेट की सर्विस यहाँ पे प्रोवाइड करें और इसमें मार्क थ्री का जो है बिल्कुल यहाँ पे यूज किया जाएगा। और ये कोई पहली बार नहीं है, पहले भी भारत ने बहुत सारे देशों की satellite जो है वो यहाँ पे लॉन्च करी। अगर आप डेटा देखोगे तो 2022 तक भारत ने 385 सैटेलाइट्स को जो है लॉन्च किया है, जो कि 34 डिफरेंट कंट्रीज से जो है बिलोंग करती है। इसके साथ साथ कमर्शियल लॉन्चेस भी हमने करे, कई सारे जो और भी कंपनीज हैं उनकी satellite हमने लॉन्च करी। और देखिए भारत के एक बाहुबली रॉकेट के बारे में आपने बिल्कुल सुना होगा जिसको G S L V M K three कहा जाता है और ये भारत का जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रॉकेट है। और देखिए अगर आप यहाँ पे लिस्ट देखोगे ना कि भारत ने किन किन देशों की satellite यहाँ पे लॉन्च करी है, तो Germany, South Korea, Belgium, Indonesia, Italy, Japan, Switzerland, Algeria, बहुत सारे देश आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। इनफैक्ट unitedkingdom, यूएस तक की जो satellite है वो भारत ने यहाँ पे जो है लॉन्च करी है। लेकिन अब आप यहाँ पे ये बोलोगे कि इनमें से कई सारे देश तो ऐसे हैं जिनके पास खुद के पास यहाँ पे कैपेबिलिटीज हैं कि वो अपनी सैटेलाइट्स को यहाँ पे लॉन्च कर सकते हैं, लेकिन वो भारत से यहाँ पे क्यों कहते हैं? तो इसका रीजन जो है मैं बिल्कुल आपको आखिरी में बता दूंगा। लेकिन ये वन वेब कौन सी कंपनी है और ये जो satellite लॉन्च होने वाला है ये इतना इंपॉर्टेंट है क्यों इंडिया और यूके के लिए, देखेंगे हम इस वीडियो में, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटा सा क्वेश्चन जो है आपसे पूछूंगा, isro किस डिपार्टमेंट के अंडर में जो है काम करता है? Department of space, department of earth science, department of environment. बिल्कुल एक आसान सा जो है क्वेश्चन है, आप बिल्कुल जो है आंसर दे सकते हो ना। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको यहाँ पे isro को समझना होगा। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन आने वाले समय में यूके बेस्ड जो वन वेब कंपनी है उसकी 36 लो अर्थ ऑर्बिट satellite को जो है लॉन्च करने वाली है। अब लो अर्थ ऑर्बिट क्या होता है? देखिए बेसिकली अर्थ में आपको एक ऑर्बिट देखने को मिलेगा, बेसिकली एक रेंज बना के रखी गई है, तो जो सबसे कम रेंज है उसको हम लो अर्थ ऑर्बिट कहते हैं, जो आपको 2000 किलोमीटर से कम देखने को मिलेगा। फिर 2000 से 32,000 किलोमीटर तक आपको जो है मीडियम अर्थ ऑर्बिट देखने को मिलेगा और फिर 36,000 किलोमीटर पे आपको जियो स्टेशनरी ऑर्बिट देखने को मिलेगा, जिसको जीईओ कहा जाता है। और देखिए अगर आप देखोगे ना तो लो अर्थ ऑर्बिट में आपको बहुत सारी सैटेलाइट्स जो है देखने को मिलेगी। और इंडिया और यूएस भी सबसे भारी satellite को जो है यहाँ पे बना रहे हैं, जिसमें लगभग 90 परसेंट पैसा जो है अमेरिका ने यहाँ पे दिया है और इसका एक पार्ट जो है यूएस से भारत में आ गया है और एक पार्ट जो है भारत में यहाँ पे डेवलप हो रहा है। और देखिए ये जो वन वेब कंपनी है ना, ये ऑल ओवर अपना जो है एक्सेस यहाँ पे देना चाहती है। ये एक कम्युनिकेशन कंपनी है। बेसिकली ये ब्रॉडबैंड satellite इंटरनेट सर्विस जो है उसको यहाँ पे प्रोवाइड करती है और इसका एम ये है कि कोने कोने तक हम तो जो है बिल्कुल इंटरनेट यहाँ पे पहुँचा के रहेंगे। इसमें आपको एयरबस वन वेब satellite और बेसिकली जो एयरबस डिफेंस और स्पेस है उसका एक ज्वाइंट वेंचर देखने को मिलेगा और इन दोनों कंपनी ने मिलकर यहाँ पे वर्ल्ड व्यू सैटेलाइट्स लिमिटेड भी कंपनी को जो है फॉर्म किया हुआ है। और देखिए इस कंपनी में इंडियंस का भी पैसा लगा हुआ है और इस प्रोजेक्ट से आने वाले समय में पहली जनरेशन का जो ये एम्बिशियस प्रोजेक्ट है वो यहाँ पे पूरा हो जाएगा। मतलब फर्स्ट जनरेशन जो है जो कि वर्ल्ड वाइड स्पेस के थ्रू इंटरनेट एक्सेस जो है प्रोवाइड करना चाहती है, तो बहुत जल्द जो है इसको यहाँ पे पूरा कर लिया जाएगा। होगा यहाँ पे क्या कि अर्थ में थोड़ी थोड़ी जगहों पे बिल्कुल जो है एक जाल यहाँ पे बना दिया जाएगा satellite का, जिससे आप कहीं भी हो, आप फॉरेस्ट में हो, आप विलेज में हो, सब जगह आपको जो है कनेक्टिविटी यहाँ पे मिलेगी। और देखिए इनका यहाँ पे एम ही है कि हमको जो है टाउन्स, विलेज, म्यूनिसिपैलिटी, स्कूल, हर एक जगह जहाँ लोग नहीं पहुँच पाते, जहाँ पे नेटवर्क कनेक्शंस नहीं पहुँच पाते, तो वहाँ तक हमको जो है इंटरनेट बिल्कुल यहाँ पे प्रोवाइड करना है। और देखिए यहाँ पे इनका प्रोजेक्ट ऑल ओवर वर्ल्ड का है, ये ऑल ओवर वर्ल्ड में यहाँ पे ऐसा करना चाहते हैं। हालांकि ये सर्विस अभी पहले यूएस वगैरह में यहाँ पे शुरू होगी, उसके बाद बाद में जो है ये और भी जगह यहाँ पे शुरू की जाएगी। और इस लॉन्च को 26 मार्च को यहाँ पे कंडक्ट किया जाएगा, जिसमें इंडिया का जो स्पेस कंपनी है isro, वो 36 यूएस बेस्ड कंपनी की satellite को जो है लॉन्च करेगा। और देखिए इंडिया और यूएस के बीच में आज के समय आपको काफ़ी अच्छा कोऑपरेशन देखने को मिलेगा। यूके वो देश है जिसने हमारे ऊपर जो है कई साल शासन किया, आज उसी देश के पास इतनी कैपेबिलिटीज़ नहीं है कि वो अपनी सैटेलाइट्स को यहाँ पे लॉन्च कर पाए। हालांकि देखिए कैपेबिलिटीज़ बिल्कुल है उनके पास, यूरोपियन यूनियन है, लेकिन फिर भी वो भारत पे जो है ज़्यादा यहाँ पे भरोसा करते हैं, क्योंकि भारत जो है, जो isro है ना, वो बहुत ही कम दामों पे जो है सैटेलाइट्स को प्लेस्ड कर देता है। और ये सबसे बड़ा रीज़न है कि दूसरे देश जो हैं इसलिए isro से अपनी satellite को यहाँ पे लॉन्च करवाते हैं, क्योंकि isro बहुत ही कम पैसों में जो है satellite को यहाँ पे लॉन्च कर देता है। जितना उनका यहाँ पे बजट होता है ना, उससे आधे में isro जो है अपनी सैटेलाइट्स को यहाँ पे लॉन्च कर देता है। और अगर आप isro का रिकॉर्ड भी देखोगे तो isro ने बिल्कुल परफेक्टली जो है satellite को लॉन्च किया है। और देखिए ये जो प्रोजेक्ट है 36 satellite का, इससे इंडिया और यूके के रिलेशन काफ़ी अच्छे होंगे और इससे isro जो है बहुत सारा पैसा यहाँ पे कमाएगा। अभी तो ये 36 satellite लॉन्च करवा रहे हैं, आने वाले समय में ये जो है और भी satellite जो है लॉन्च करवाएंगे। और देखिए जितनी भी स्पेस एजेंसीज है ना, उनमें आपको दो तीन एजेंसीज बिल्कुल यहाँ पे टॉप पे देखने को मिलेगी, उनमें isro का भी जो है नाम आता है। तो और देखिए ये कोई पहली बार है नहीं, 23 अक्टूबर 2022 को भी 36 One Web satellite को जो है सक्सेसफुली लॉन्च किया था isro ने, श्रीहरिकोटा से ही यहाँ पे किया था।
और जो कि हमारा सतीश धवन स्पेस सेंटर है, और इसमें लगभग आपको 462 सैटेलाइट्स देखने को मिलेंगी और ये पूरे ऑपरेशनल है। मतलब देखिए ये जो सैटेलाइट्स है ना, ये अर्थ में रिवॉल्व होती रहेंगी, जो लो अर्थ ऑर्बिट है वहाँ पे रिवॉल्व होती रहेंगी और अपनी सर्विसेज जो है बिल्कुल लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड करेगी। और देखिए इनका प्लान है 2023 तक का ग्लोबल कवरेज का, मतलब ये जो है पूरे ग्लोबल कवरेज यहाँ पे चाहते हैं, मतलब ये चाहते हैं कि हर जगह जो है हमारी यहाँ पे satellite हो जिससे हम जो है इंटरनेट लोगों को जो है बिल्कुल यहाँ पे प्रोवाइड कर पाएँ। तो वापस आते अपने क्वेश्चन पे, मैंने आपसे पूछा था कि isro किस डिपार्टमेंट के अंडर में जो है काम करता है। देखिए डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के अंडर में काम करता है और डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस में जो डायरेक्टली जो बेसिकली सीईओ होते हैं वो मान के चलो आप isro के हेड होते हैं, जो चेयरमैन होते हैं, और डायरेक्टली जो है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इस डिपार्टमेंट को जो है बिल्कुल यहाँ पे हैंडल करते हैं। तो ये जो मंत्रालय है बेसिकली ये जो पूरा डिपार्टमेंट है ये पीएम मोदी के अंडर में आपको देखने को मिलेगा। तो एट लास्ट आई होप आपको जो है इस वीडियो में काफी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा जरूर। इसी के साथ ये तंत्र इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।